नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस YouTube चैनल में। तो देखो आज हम क्या करेंगे, आज हम करने वाले हैं बीआरएस का प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर नाइन और ये कहाँ पर है, ये है आपके टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 211 पर। तो चलो मैं आप लोगों को क्वेश्चन दिखा देती हूँ। तो देखिएगा ये आपका क्वेश्चन नंबर नाइन है जो है पेज नंबर 211 पर। इसी को आज के इस लेक्चर में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो चलिए इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या लिखा हुआ है। तो देखिएगा यहाँ पर कुछ डिटेल्स दिया गया है प्रशांत एंटरप्राइजेस का। हमें यहाँ पे बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट बनाना है as on thirty first March two thousand eighteen, okay. और यहाँ पे ये सारे आ, मतलब जो पॉइंट्स हैं वो यहाँ पर दिए गए हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, फॉर्मेट बना लेंगे। तो फॉर्मेट कैसा बनेगा, तो ऐसा बनेगा। देखो मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है फॉर्मेट, है ना, ऐसे ही तो बनाते हैं। तीन कॉलम्स बना देते हैं, एक होता है पर्टिकुलर्स के लिए और बाकी के दोनों किसके लिए होते हैं जानते हो ना, अमाउंट के लिए होते हैं। एक होता है प्लस अमाउंट के लिए और दूसरा वाला हमारा होता है माइनस अमाउंट के लिए, राइट। और यहाँ पर हम जो डेट है उसको ठीक कर देते हैं। तो डेट क्या था, थर्टी फर्स्ट, एक मिनट मैं ज़रा डेट देख लूँ। यहाँ पर डेट दिया गया था thirty first March two thousand eighteen, okay. यहाँ पर क्या है, थर्टी फर्स्ट जुलाई है, तो आ जाओ मैं ठीक कर देती हूँ, thirty first March two thousand eighteen, okay. कोई बात नहीं, मैं ठीक कर दूंगी। यहाँ से इसको बस गायब करते हैं क्योंकि इधर आठ ही लिखना पड़ेगा ना। आओ लिखते हैं, इधर आठ आ जाएगा, राइट। थोड़ा इसको और पतला कर दूँ, मार्च थर्टी फर्स्ट मार्च, ओहो ये तो लिखा ही नहीं रहा, थोड़ा और इसको पतला कर देते हैं, आ गया थर्टी फर्स्ट मार्च 2018। और एक कॉलम में हम पर्टिकुलर्स लिख लेंगे, दूसरे में प्लस आइटम्स अमाउंट, तीसरे में क्या लिखेंगे, माइनस आइटम्स अमाउंट को हम लिखेंगे। आइए अब एक एक करके सारे पॉइंट्स को हम देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखना क्या दिया गया है कि overdraft as per cash book rupees twenty eight thousand. देखो स्टूडेंट यहाँ पे ओवरड्राफ्ट दिया गया है एज पर कैश बुक। तो कैसे करेंगे हम इसको, यहाँ पे हम लिखेंगे ओवरड्राफ्ट, कुछ ज़्यादा ही पतला हो गया ना, थोड़ा इसको मोटा करते हैं। देखिए यहाँ पर क्या आएगा, तो यहाँ पर ये आएगा, बताती हूँ, overdraft, overdraft as per cash book. तो देखो मैंने आप लोगों को क्या बताया था कि जब ओवरड्राफ्ट है, ओवरड्राफ्ट यानी क्या होता है, वो हमारा अनफेवरेबल बैलेंस होता है। अनफेवरेबल यानी कि निगेटिव है ना, अनफेवरेबल मतलब वो तो बुरी बात हो गई, मतलब निगेटिव। और अगर वो निगेटिव है तो कहाँ पर जाएगा, माइनस वाले कॉलम में जाएगा। तो हम क्या करेंगे, ये जो ट्वेंटी एट थाउजेंड है ना, इसको हम ये माइनस वाले कॉलम में लिख देंगे। यहाँ पर आ जाएगा प्यारे दोस्तों ट्वेंटी एट थाउजेंड, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे अगला पॉइंट देखिएगा नेक्स्ट, इसमें क्या लिखा है कि cheque issued of rupees two thousand and presented to bank return dishonoured but the effect of dishonoured is not recorded in the cash book. देखो यहाँ पे बहुत सारी चीजें लिखी हुई है, लेकिन सुनो आपको बताती हूँ होता क्या है। हम लोगों ने ना चेक इशू किया, देखो यहाँ पर ये आपका कैश बुक है, ये आपका पासबुक है। तो हमने ना 2000 का चेक इशू किया। तो मुझे एक बात बताओ, जब हम 2000 का चेक इशू करेंगे तभी हम अपने कैश बुक अकाउंट से, मतलब जो कैश बुक रहेगा उसमें हम क्या करेंगे, बैलेंस 2000 से कम कर देंगे, राइट। लेकिन सुनो आगे क्या हुआ कि हमने चेक इशू किया 2000 का एंड प्रेजेंटेड टू बैंक, मतलब वो, अ, बैंक के पास प्रेजेंट भी कर दिया गया, ठीक है, मतलब बैंक में वो चला भी गया, यानी जो सामने वाला पर्सन था उसने पेमेंट के लिए प्रेजेंट भी किया। लेकिन सुनो होता क्या है, जैसे जो आपका चेक था ना डिसऑनर्ड हो गया, bank return dishonoured but the effect of dishonoured is dishonoured is not recorded in cash book. यानी होता क्या है सुनिए, हम लोगों ने चेक क्या किया, इशू किया, बराबर, तो वहाँ पे वो बैंक के सामने जब प्रेजेंट किया गया तो वो क्या हुआ, वो तो हमारा डिसऑनर हो गया, यानी कि हमारे बैंक अकाउंट, अकाउंट से पैसा कटा ही नहीं, but the effect of dishonour, और ये जो डिसऑनर का इफेक्ट है ना वो हमने कैश बुक में नहीं दिखाया। तो सुनिएगा ध्यान से, जैसे कि हमने जब पेमेंट किया था, मतलब हमने जब चेक इशू किया था तभी हम, हमने इसको घटा दिया था दो हज़ार रुपये से, राइट। अब यहाँ पे हुआ क्या, जो पासबुक वाला बैलेंस था ना वो कुछ भी यहाँ पे घटेगा या फिर बढ़ेगा नहीं। क्यों ऐसा? क्योंकि जब उसको प्रेजेंट, मतलब प्रेजेंट किया गया बैंक के सामने पेमेंट के लिए, तो क्या हो गया, चेक जो है वो हमारा डिसऑनर्ड हो गया, राइट, समझ रहे हो कि नहीं। यानी जो हमारा पासबुक है वो तो यहीं पर रहेगा, लेकिन जो कैश बुक है वो, वो यहाँ पर मतलब दो हज़ार रुपये से वो नीचे जा चुका है, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पर देखो क्या लिखा है कि not recorded in cash book, यानी कि जो हमारा चेक डिसऑनर्ड हुआ ना उसकी रिकॉर्डिंग हमने अपने कैश बुक में नहीं की, बस वो पासबुक में ही रिकॉर्डेड है। तो बताना जरा यहाँ पर क्या होगा, प्लस में ये अमाउंट जाएगा या फिर माइनस में जाएगा, जाएगा। तो हम किसमें चेंजेस कर रहे हैं, कैश बुक में चेंजेस कर रहे हैं ना, और अगर कैश बुक में आप चेंजेस कर रहे हो तो कैश बुक को, को आपको क्या करना पड़ेगा, अच्छे से ऑब्जर्व करना पड़ेगा। तो देखिएगा पासबुक आपका यहाँ पर है, कैश बुक यहाँ पर है। अब कैश बुक को पासबुक के पास जाने के लिए ऊपर की तरफ जाना पड़ेगा, ऊपर गया यानी कि पॉजिटिव, पॉजिटिव मतलब प्लस, यानी कि ये जो दो हज़ार रुपये है ना ये हमारे जाएँगे प्यारे दोस्तों प्लस वाले कॉलम में। तो हम इधर क्या लिख देंगे, दो हज़ार रुपये प्लस वाले कॉलम में लिख देंगे, ठीक है जी। और यहाँ पर आप क्या लिखोगे, तो देखो फर्स्ट पॉइंट डाल करके आप ऐसे लिखिएगा कि cheque issued and presented to bank but return dishonoured. नहीं ऐसे मत लिखो, रुको बताती हूँ, बताती हूँ उसको कैसे लिखो। देखो ऐसे हम लिख सकते हैं ना कि इशूड चेक क्या हुआ, डिसऑनर्ड हुआ, और उसको बस हमने कहाँ पे रिकॉर्ड किया, ओनली इन पासबुक, राइट। तो ऐसे करके लिख देना यहाँ पर। देखिए क्या लिखेंगे, आओ कलर बदल लेते हैं। देखिए इशूड चेक डिसऑनर्ड, ये चेक जो है इशूड चेक डिसऑनर्ड हुआ एंड वो बस पासबुक में ही रिकॉर्ड किया हमने, तो issued cheque dishonoured recorded in the passbook only, recorded in the passbook only, ओके, और इसका अमाउंट यहाँ पे टू थाउजेंड हमने लिख दिया है, समझे। फिर नेक्स्ट देखिएगा अगला पॉइंट इसमें क्या लिखा हुआ है कि अच्छा ये तो हो गया ना, अब ये वाला देखो तीसरा वाला, bank debited bank charges rupees one hundred and fifty, यानी कि जो बैंक है ना उन्होंने हमारे अकाउंट से एक सौ पचास रुपये काट लिए। कैसे बैंक चार्जेस, तो देखो यहाँ पर आपका कैश बुक है, यहाँ पर आपका पासबुक है, तो बैंक वाले ने काटा है, यानी कि पासबुक से जो आपका एक सौ पचास रुपये का अमाउंट है ना वो डाउन गया हुआ दिखाई देगा, यानी कि कम दिखाई देगा। अब कैश बुक में इसकी एंट्री नहीं हुई है, अभी आप ऐसे मत सोचना कि इधर तो लिखा नहीं है फिर हम कैसे माने कि इसमें रिकॉर्डिंग हुई है या फिर नहीं हुई है, तो नहीं हुई है। बस अगर इतनी बातें लिखी है ना तो आप समझ जाना कि उसमें, अ, कैश बुक में रिकॉर्डिंग नहीं हुई है। तो क्या करेंगे हम, देखिएगा हम किसमें चेंजेस कर रहे हैं, कैश बुक में ना, तो अगर कैश बुक को पासबुक के पास आना है तो नीचे की तरफ जाना पड़ेगा, नीचे यानी कि माइनस है ना, तो ये जो एक सौ पचास रुपये है ना ये हमारा माइनस वाले कॉलम में जाएगा। और यहाँ पे हम सेकंड नंबर डाल करके क्या लिखेंगे कि bank debited, bank debited bank charges, okay, या फिर ऐसे लिखो कि bank charges debited by bank, कैसे भी लिख सकते हो, ऐसे लिख देते हैं बैंक डेबिटेड बैंक चार्जेस, ठीक, और इसका अमाउंट आ जाएगा एक सौ पचास रुपये इसके जस्ट सामने, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला यहाँ पर अभी हम, अ, पॉइंट देखेंगे। इसको पहले मैं मिटा दूं अच्छे से, मिटो मिटिया, ये थोड़ा नीचे है क्या, ऐसे लाइन से होना चाहिए। आओ देखते हैं अगला यहाँ पर पॉइंट, इसमें क्या लिखा हुआ है कि bank transferred rupees two thousand five hundred to saving account of the proprietor but not recorded in the cash book. हाँ जी, अब सुनेंगे सब लोग ध्यान से। अब ये वाला जो पॉइंट है ना इसमें आपको कंफ्यूजन हो सकता है, तो अच्छे से एक बार समझ लो ताकि आगे प्रॉब्लम ना हो। देखो बैंक ने क्या किया ना, जैसे जनरली होता क्या है कि जो बिजनेसमैन है ना, मतलब बिजनेस, मतलब बिजनेस के रिलेटेड जो भी वो पेमेंट करे या फिर उनके अकाउंट में जो भी पैसा आता है वो कौन से टाइप के अकाउंट में आता है, तो करंट अकाउंट में आता है। आप लोगों ने अलग-अलग टाइप्स के अकाउंट पढ़े होंगे, सेविंग अकाउंट होता है, करंट अकाउंट होता है, ऐसे करके होता है ना। तो जनरली बिजनेसमैन जो है वो कौन से टाइप का अकाउंट ओपन करके रखते हैं, करंट अकाउंट, क्योंकि वहाँ पर रेगुलरली, रेगुलरली बैंकिंग ट्रांजेक्शन होते रहते हैं, है ना। अगर वो बिजनेस है तो पैसा आएगा पैसा जाएगा, इसीलिए जो, अ, ये बिजनेसमैन होते हैं वो अपना करंट अकाउंट ओपन करके रखते हैं, ठीक है। और सेविंग अकाउंट किस लिए ओपन किया जाता है, वो पैसे सेव करने के लिए, राइट। तो सुनो होता क्या है कि बैंक जो है ना, बैंक ने क्या किया, दो हज़ार पाँच सौ रुपये ट्रांसफर किए। कहाँ पे ट्रांसफर किए, तो प्रोप्रिएटर के सेविंग अकाउंट में, यानी कि अभी बैंक के पास जो, मतलब हम यहाँ पे जिस अकाउंट की बात कर रहे थे ना, वो करंट अकाउंट की बात कर रहे थे। तो बैंक ने क्या किया, करंट अकाउंट से पैसे निकाला और ले जाकर के कहाँ पे रिकॉर्डिंग कर दिया, तो प्रोप्रिएटर के सेविंग अकाउंट में रिकॉर्डिंग कर दिया। तो हम यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं, ओनली करंट अकाउंट की बात कर रहे हैं, हम इसकी बात नहीं कर रहे, ठीक है स्टूडेंट। तो देखो यहाँ पे हुआ क्या, अब ये आपका पासबुक है, ये आपका कैश बुक है। तो अगर आपके यहाँ से, मतलब आपके करंट अकाउंट से पैसा जाएगा तो हम क्या करेंगे, मतलब पासबुक में आपका दो हज़ार पाँच सौ रुपए से जो आपका बैलेंस है ना वो कम दिखाई देगा, यानी कि डाउन गया हुआ दिखाई देगा। और इसकी रिकॉर्डिंग देखो हमने कैश बुक में नहीं की, क्या लिखा है, but not recorded in the cash book, यानी कैश बुक आपका यहीं पर है और पासबुक तो डाउन जा चुका है। अब बताओ चेंजेस हम किस में कर रहे हैं, कैश बुक में। कैश बुक को पासबुक के पास आने के लिए नीचे डाउन जाना पड़ेगा, डाउन मतलब निगेटिव, यानी कि ये जो 2500 रुपए है ना ये कहाँ पे जाएगा, ये हमारा इस साइड आ जाएगा, यानी कि ये वाले कॉलम में आएगा। और हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, तो तीसरा नंबर, तीसरा नंबर डाल करके आप लोग लिख सकते हो। क्या लिखोगे, ऐसे लिखेंगे हम कि bank transferred, bank transferred amount, amount, uh, saving account of the proprietors, ऐसे करके लिखोगे या फिर कैसे लिखोगे, हम्म, ऐसे हम लिखेंगे कि देखिए हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना कि अमाउंट ट्रांसफर किया गया, कहाँ पे ट्रांसफर किया, सेविंग अकाउंट में ट्रांसफर किया, राइट, और उसको हमने कैश बुक में रिकॉर्ड नहीं किया। तो देखो हम इसको कैसे लिखेंगे, यहाँ पे थर्ड पॉइंट डाल करके लिखिएगा कि अमाउंट, अमाउंट ट्रांसफर्ड, अमाउंट जो है वो ट्रांसफर्ड हुआ, right, amount transferred to saving account, right, amount transferred to saving account of the proprietor, है ना, प्रोप्रिएटर के सेविंग अकाउंट में हमने ट्रांसफर किया ना, तो यहाँ पे प्रोप्रिएटर लिख देते हैं। And it is recorded, uh, it is not recorded in the cash book. तो कैसे लिखेंगे, amount transferred to saving account of the proprietor not recorded, not recorded in the cash book, right, in the cash book, और वो 2500 रुपये वहाँ पर लिख देंगे। समझा? तो ऐसे करके आपको अपने मन से स्टेटमेंट लिखना है। मैंने बार बार बोला है कि स्टेटमेंट को लेकर के ज़्यादा चिंतित मत होइए, आपका आंसर आई राइट आया ना, आपको मार्क्स मिलेंगे। बस ये है कि आप जो भी लिख रहे हो वो अप्रोप्रिएट होना चाहिए, ऐसे कुछ भी लिखोगे तो नहीं चलेगा। जो यहाँ पर एक्चुअली में कर रहे हो वो इधर लिख दो बस। नेक्स्ट देखिएगा अगला स्टेटमेंट क्या लिखा है कि cheque issued to supplier but not presented to bank before twenty first March, twenty first March two thousand eighteen. एक मिनट, यहाँ पे थर्टी फर्स्ट मार्च बोला था ना, इधर थर्टी फर्स्ट आएगा, इधर गलती से लिख दिया होगा ट्वेंटी फर्स्ट मार्च, ठीक है। तो, अ, हमने चेक इशू किया, राइट, सप्लायर को, मतलब जो हमारा सप्लायर था उसको हमने चेक इशू किया। तो हुआ क्या कि उसने ना बैंक में प्रेजेंट नहीं किया। कब प्रेजेंट नहीं किया, तो थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 से पहले उसने प्रेजेंट ही नहीं किया। कितने का चेक, तो एक हज़ार छः सौ रुपये का। तो अब बताओ यहाँ पर क्या होगा, ये आपका कैश बुक है, ओह ये आपका कैश बुक है, ये आपका पासबुक है, ठीक। तो हम लोगों ने ना चेक इशू किया, कितने का चेक इशू किया है, एक हज़ार छः सौ रुपये का, यानी कि इतने से जो हमारा बैलेंस है वो नीचे की तरफ गया हुआ दिखाई देगा एक हज़ार छः सौ रुपये का, राइट। अब देखो जो हमारा सप्लायर है ना, उसने वो पेमेंट मतलब प्रेजेंट ही नहीं किया बैंक के पास पेमेंट के लिए, कितने का, एक हज़ार छः सौ का। तो देखो उसने थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले पेमेंट मतलब प्रेजेंट ही नहीं किया, यानी होगा क्या, हमारे कैश बुक में ये बैलेंस डाउन दिखाएगा, यानी जो हमारा कैश बुक का बैलेंस है ना वो एक हज़ार छः सौ रुपये से कम दिखाएगा, लेकिन पासबुक अभी भी यहीं पर है क्योंकि हमारे अकाउंट से पैसा गया ही नहीं, और जब तक पैसा नहीं गया तब तक इसकी रिकॉर्डिंग इसमें नहीं की जाएगी। तो बताओ चेंजेस हम किसमें कर रहे हैं, कैश बुक में कर रहे हैं। कैश बुक को पासबुक के पास आना है तो ऊपर के नीचे ऊपर, ऊपर मतलब पॉजिटिव, यानी कि ये जो एक हज़ार छः सौ रुपये ना, इसे हम कहाँ पे लिखेंगे, ये प्लस वाले कॉलम में लिख देंगे एक हज़ार छः सौ रुपये, राइट। और फिर यहाँ पर इसका कारण क्या लिखोगे, मतलब ये स्टेटमेंट आप क्या लिखोगे, तो नंबर फोर डाल करके आप लिख सकते हो कि cheque issued but not presented to bank for payment, ऐसे करके लिख दो, cheque issued, cheque issued but not presented, but not presented to bank, presented to bank for payment. Okay, समझ आ गया कैसे किया हमने। चलिए अगला यहाँ पर देख लेते हैं नेक्स्ट स्टेटमेंट। तो सिक्स वन देखिएगा, इसमें क्या लिखा है कि cheque of rupees three thousand and two thousand deposited into bank but cheque of rupees three thousand only credited by bank before thirty first March two thousand eighteen. यानी होता क्या है, देखिए यहाँ पर फिर से हम ले लेते हैं कैश बुक और पासबुक। लो देखो ये आपका कैश बुक है, ये आपका पासबुक है। तो हमने क्या किया ना, हमने चेक, चेक क्या किया है, तीन हज़ार और दो हज़ार का डिपॉजिट किया है बैंक में। देखो इशू करना और डिपॉजिट करना दोनों अलग-अलग बातें हैं। इशू क्या मतलब हमने चेक फाड़ करके किसी को दिया, यानी हमारा बैलेंस कम हो रहा है। लेकिन अगर हमने चेक डिपॉजिट किया ना तो इस टाइम पे क्या होगा, चेक डिपॉजिट करने का मतलब क्या है कि हमारे पास कोई चेक है, किसी ने चेक दे करके गया है, कोई पेमेंट करके गया है, तो अब जो चेक हम बैंक के पास दे रहे हैं तो इसको हम बोलेंगे डिपॉजिट। जैसे हम लोग बैंक में पैसे डिपॉजिट करते हैं ना, वैसे ही समझो कि चेक भी डिपॉजिट किया जा रहा है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, जो आपका बैलेंस है वो बढ़ा हुआ दिखाई देगा। ओके, तो क्या लिखा है कि तीन हजार और दो हजार का जो चेक है ना वो हमने बैंक में डिपॉजिट किया। अच्छा, जब हम बैंक में डिपॉजिट करेंगे, देखो एक तो दो हजार और दूसरा तीन हजार, इतने का पैसा जो है मतलब चेक जो है वो हमने बैंक में डिपॉजिट किया, तो इतने से यानी कि पाँच हजार से जो हमारा बैलेंस है वो हम बढ़ा लेंगे, बराबर समझ रहे हो। जब हम आ, मतलब पेमेंट कर रहे हैं, डिपॉजिट कर रहे हैं, तभी हम क्या करेंगे, अपने बैलेंस को इंक्रीज कर लेंगे कैश बुक में। लेकिन सुनो आगे क्या होता है, अब देखो हमने डिपॉजिट किया, but cheque of rupees only three thousand, three thousand only credited by bank before thirty first March two thousand eighteen. लेकिन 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 क्या हो गया, जो हमारा बैंक है ना, इसमें थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 से पहले बस कितना पैसा आया है, ओनली थ्री थाउजेंड पैसा आया है, बाकी दो हज़ार अभी तक नहीं आया, ठीक है, इस मार्च के महीने में। तो होगा क्या, हमने टोटल तो अपना ये बैलेंस कैश बुक में बढ़ाया था पाँच हज़ार रुपये से, लेकिन ये जो पासबुक है ये बस तीन हज़ार से ही बढ़ेगा, दो हज़ार तो अभी तक इसमें आया ही नहीं है। तो बताना ज़रा यहाँ पे हमें डिफरेंस देखने के लिए मिलेंगे ना, कितने का डिफरेंस देखने को मिलेगा। देखो तीन हज़ार से तीन हज़ार तो बैलेंस आ गया, वापस से जो कैश बुक और पासबुक है ना दोनों बैलेंस पे आ चुके हैं, लेकिन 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 ये देखो दो हज़ार इसमें एक्स्ट्रा है, है ना, दो हज़ार से ये बढ़ा हुआ दिखाई देगा। अब कैश बुक को पासबुक के पास आना है क्योंकि पासबुक यहीं पर है, तो यहाँ पर आना है मतलब नीचे की तरफ, नीचे यानी डाउन, डाउन मतलब माइनस है ना, तो ये जो दो हज़ार रुपये है ये हमारा जाएगा प्यारे दोस्तों माइनस वाले कॉलम में। और हम यहाँ पर क्या लिखेंगे बताती हूँ ना क्या लिखेंगे, पहले ये मुझे मिटा लेने दो फिर बताती हूँ कि इधर आप क्या लिखोगे। ये चौथा हो गया, ये पांचवा, पांचवा नंबर डाल करके आप क्या लिखोगे, ऐसे लिखना कि cheque deposited but not credited by bank, okay, cheque deposited, ठीक, cheque deposited but not credited, credited by bank, लेकिन बैंक ने उसको क्रेडिट नहीं किया, इसीलिए हमने इसको वहां पर माइनस वाले कॉलम में रिकॉर्ड किया है। आइए अगला यहाँ पे ट्रांजैक्शन, बार बार मैं ट्रांजैक्शन बोलती हूँ, पॉइंट देखते हैं। आ, क्या है इसमें कि आउट कस्टमर, ओहो कितनी मिस्टेक है, यहाँ पे आर आएगा, आवर कस्टमर, उधर भी ठीक कर लेना, इधर थर्टी ये तीन आएगा। तो our customer directly deposited rupees one thousand five hundred in our bank account but wrongly recorded in cash column of the cash book. यानी क्या हो गया, आओ आओ बताती हूँ सुनो। हमारा कस्टमर था, ओके, तो कस्टमर ने क्या किया, डायरेक्टली हमारे बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर दिए, कितना, एक हज़ार पाँच सौ रुपये हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया। तो सुनो, ये आपका पासबुक, ये आपका कैश बुक। तो जब उसने हमारे बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर किए तो क्या होगा, वो एक हज़ार पाँच सौ से जो हमारा पासबुक है वो बढ़ा हुआ दिखाई देगा। ओके जी, फिर आगे देखो, but wrongly recorded in the cash column of the cash book. अब देखो जो हमारा कैश बुक होता है इसमें दो कॉलम्स होते हैं, मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था, एक तो कैश के लिए होता है, दूसरा बैंक के लिए होता है। तो सुनो, पासबुक में तो ठीक है हमने इसकी रिकॉर्डिंग सही से की, लेकिन जब कैश बुक की बारी आई ना तो कैश बुक में हमने क्या किया, हमने ध्यान नहीं दिया और वहां पर हम लोगों ने कैश वाले कॉलम में इसकी रिकॉर्डिंग कर ली, राइट। मतलब जो कैश बुक था ना वो एक्चुअल में कहाँ पे रिकॉर्डिंग होनी चाहिए थी उसकी, अगर ये बैंक से रिलेटेड है तो बैंक वाले कॉलम में जाना चाहिए था, लेकिन उसको रिकॉर्ड कर दिया कैश वाले कॉलम में। अब ये तो गड़बड़ हो गया, मतलब होगा क्या, ये बैलेंस तो बढ़ा हुआ दिखाई देगा, लेकिन कैश बुक का बैलेंस यहीं पर है, क्योंकि देखो कैश बुक के कैश कॉलम से हमें कोई मतलब नहीं है, इसमें आप क्या कर रहे हो इससे हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। नहीं तो सोचो कि इसमें रिकॉर्ड तो किया है ना, नहीं, हमें बस बैंक वाले कॉलम से मतलब है। तो बैंक वाले कॉलम में तो इसने रिकॉर्ड ही नहीं किया, उसने तो गलती से कैश वाले में रिकॉर्ड कर दिया, तब तो ये क्या होगा, हमारा जो कैश बैलेंस है यहीं तक दिखेगा, लेकिन जो बैंक बैलेंस है वो बढ़ा हुआ दिखाई देगा। अब इस कंडीशन में क्या करना होगा, देखो हम चेंजेस किस में कर रहे हैं, कैश बुक में, तो कैश बुक को यहाँ पर आने के लिए ऊपर की तरफ जाना पड़ेगा, यानी कि प्लस करेंगे। क्या करेंगे हम, प्लस करेंगे, ठीक है, एक हज़ार पाँच सौ रुपये। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं स्टूडेंट्स, देखो यहाँ पे एक हज़ार पाँच सौ रुपये। अब इसका जो स्टेटमेंट है वो आप क्या लिखोगे, बता रही हूँ, रुको, चलो तुम नीचे चलो। हाँ, यहाँ पे हम छठा नंबर डाल करके लिखेंगे कि हम्म, क्या लिखेंगे कि आवर कस्टमर डायरेक्टली डिपॉजिटेड, नहीं, amount directly deposited, deposited in bank account but wrongly recorded in the cash column of the cash book, ऐसे करके लिख देना, राइट। आओ, amount directly deposited in, uh, amount directly deposited in the bank, into the bank, ऐसे लिखो, है ना, into the bank but wrongly recorded in the cash column of the cash book. कितना अमाउंट, 1500। देखो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लिख दिया है, थोड़ा नीचे लिख देती हूँ, ठीक है। समझ आया कैसे किया हमने। आओ मैं इसको थोड़ा ये बड़ा कर देती हूँ, तुम भी बढ़ो, ओहो तुम भी बढ़ो, नीचे और चलो, और नीचे और नीचे इसको भेजना पड़ेगा, तुम भी बढ़ो। हम्म। अगला ट्रांजैक्शन हम देख लेते हैं। अगला पॉइंट देखो इसमें क्या लिखा है कि bank debited interest on overdraft rupees seven hundred and fifty, यानी कि बैंक ने क्या किया, डेबिट कर लिया है ओवरड्राफ्ट के ऊपर का इंटरेस्ट, कितना, सात सौ पचास रुपए। तो होगा क्या, देखो ये आपका पासबुक, ये आपका कैश बुक, तो बैंक ने डेबिट किया यानी कि आपके अकाउंट से पैसे काट लिए हैं, कितना काटा है, सात सौ पचास रुपए, यानी कि जो आपका अकाउंट है ना वो सात, मतलब जो आपका पासबुक है वो सात सौ पचास रुपए से नीचे की तरफ यानी डाउन गया हुआ दिखाई देगा। देखो ऐसे पासबुक कैशबुक सात सौ पचास रुपए से ये नीचे है। अब कैशबुक को इसके पास आना पड़ेगा ना, तो क्या होगा यहाँ पे नीचे की तरफ यानी कि माइनस, मतलब ये जो सात सौ पचास रुपए है ना ये हम रिकॉर्ड करेंगे कहाँ पर, माइनस वाले कॉलम में। तो यहाँ पर आप रिकॉर्ड कर दीजिएगा, हम्म, क्या लिखोगे, सात सौ पचास, ठीक है, यहाँ पर। और आप क्या लिखोगे, ये स्टेटमेंट क्या लिखोगे कि bank debited interest on overdraft. आइए यहाँ पे हम लिखते हैं सातवां नंबर डाल करके कि bank debited इंटरेस्ट ऑन ओवरड्राफ्ट, ठीक है, अच्छे से समझ गए ना? तो रुको मैं आप लोगों को अच्छे से एक बार दिखा दूँ। ये देखो सारी एंट्रीज, मतलब सारी रिकॉर्डिंग हमने कर ली है, कुछ छोटा नहीं है वैसे। देखो यहाँ पे जितने भी पॉइंट्स दिए गए थे सभी को हमने रिकॉर्ड कर दिया है। अब हमें क्या करना होगा भाई, टोटल करना होगा। आओ टोटल करने से पहले ये जो आ, सारा टेबल वगैरह है मैं थोड़ा देख लूँ अच्छे से, पिछली बार के जैसा ख़राब नहीं होना चाहिए। हम्म, तुम नीचे आओ और तुम भी नीचे आओ। फिर क्या करना होगा बताती हूँ, इसको थोड़ा और, और बड़ा करना होगा, है तुम और बड़े हो जाओ। ओके, फिर तुम नीचे आओ, तुम भी नीचे आओ। उसके बाद क्या करो, उसके बाद यहाँ से एक लाइन खींचेंगे हम ऐसे करके। टोटल लिखने के लिए कॉलम बनाना पड़ेगा ना। देखो लाइन टेढ़ी हो गई, लाइन सीधी हो गई। हम्म, अब क्या, अब हमें टोटल करना है। आइए देखते हैं कि कौन सा वाला साइड ज़्यादा होगा। तो अच्छे से देखो आपको समझ आएगा कौन सा वाला साइड ज़्यादा होगा। ये वाला साइड ज़्यादा होगा। अब कितना होगा, ये अट्ठाईस हज़ार और ये दो हज़ार, ये दोनों मिलकर के तीस हज़ार हो गया। तीस हज़ार और फिर ये दो हज़ार पाँच सौ यानी कि बत्तीस हज़ार पाँच सौ, बत्तीस हज़ार पाँच सौ और ये एक सौ पचास और ये सात सौ पचास, तो सात आठ सौ नौ सौ, तो बत्तीस हज़ार पाँच सौ, रुको thirty two thousand five hundred और इसमें मैं नौ सौ को जोड़ दूँ तो कितना आएगा, नौ सौ ही आएगा ना, सात एक आठ, हम्म, बिल्कुल। तो ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ पे चार, यहाँ पे तीन, मतलब thirty three thousand four hundred आता है इस वाले साइड का टोटल। ओके, तो यही वाला साइड ज़्यादा होगा तो हम क्या करेंगे, ये जो thirty three thousand four hundred है इसे हम दोनों साइड में लिख देंगे। आइए फटाफट से लिख देते हैं। देखिएगा यहाँ पे मैं लिख देती हूँ पहले दोनों साइड में thirty three thousand four hundred, thirty three thousand four hundred and thirty three thousand four hundred. Okay, अब इस साइड का टोटल कर लेते हैं और देखते हैं कि हमारा बैलेंस अमाउंट कितना आता है। आओ देखो इसका टोटल करते हैं तो 2000, रुको एक मिनट में बताती हूँ। ये 1600 और ये 1500, ये दोनों मिलकर के 3100 हो गया। 3100 और 2000 तो तीन दो पाँच, पाँच हज़ार एक सौ, राइट। देखो इसका टोटल कितना आता है पाँच हज़ार एक सौ। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें से इसको माइनस करना पड़ेगा तभी बैलेंस अमाउंट को पता चलेगा। तो जीरो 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 यहाँ पे आ गया, चार में से एक गया तो तीन और तेरह में से पाँच गया तो आठ, यानी कि अट्ठाईस हज़ार तीन सौ ये आ जाएगा प्यारे दोस्तों इसका आंसर। तो आइए हम अट्ठाईस हज़ार तीन सौ को कहाँ पर लिखेंगे, तो जिस साइड में अमाउंट कम पड़ रहा है वहीं पर लिखोगे ना, तो यहाँ पे लिख देना अट्ठाईस हज़ार तीन सौ। अब सवाल ये उठता है कि ये हमारा बैलेंस होगा या फिर ओवरड्राफ्ट होगा, अब ये भी आपको पता लगाना पड़ेगा। तो ये कैसे पता चलेगा, मैंने आपको क्या सिखाया था, अगर वो सेम टाइप ऑफ बैलेंस को, मतलब अगर सुनो एक बार फिर से बता रही हूँ, अगर सेम साइड में बैलेंस आया तब वो अपोजिट टाइप ऑफ बैलेंस को दिखाता है, और अगर अपोजिट साइड में आया, नहीं क्या बोला था मैंने, अगर अपोजिट साइड में आया तो फिर वो सेम टाइप ऑफ बैलेंस को दिखाता है, और अगर सेम, सेम साइड में आया तो फिर वो अपोजिट, अपोजिट नहीं सेम साइड ऑफ बैलेंस को दिखाता है। समझ आया? आओ मैं लिख करके बताती हूँ, मतलब मैं ही थोड़ा कंफ्यूज हो गई हूँ, रुको <laughs> लिखने दो एक बार। देखो अगर अपोजिट में आया, अपोजिट में आया तो सेम टाइप ऑफ बैलेंस को दिखाएगा, और अगर सेम साइड में आया तो फिर वो अपोजिट, हाँ अपोजिट टाइप ऑफ बैलेंस को दिखाएगा। ओके, तो अच्छे से याद रखना है ना, कंफ्यूजन मतलब दोनों को एक ही मिक्स मत करना। तो देखो यहाँ पे ये ओवरड्राफ्ट था और ये हमने माइनस वाले कॉलम में लिखा था, ये हमारा प्लस वाले कॉलम में आया है, तो फिर ये कौन से बैलेंस को दिखाएगा, तो ये आप लोगों का अगर, अ, ये सेम टाइप ऑफ बैलेंस को दिखाएगा ना, मतलब अगर ऊपर ओवरड्राफ्ट है तो नीचे भी क्या होगा, ओवरड्राफ्ट ही होगा। ओके, समझ आया कि नहीं? मतलब मैंने आपको कंफ्यूज कर दिया है ना, अब ये कंफ्यूजन मैं आपका दूर करती हूँ, है ना, वरना सोचोगे ये सब क्या बोले जा रहे हो। देखो बताती हूँ, सुनो, अगर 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 ये सेम साइड आया, अगर हमारा बैलेंस सेम साइड आया और अगर ये अपोजिट साइड आया तो होगा क्या, सुनना अच्छे से सुन लो एक बार। अगर अपोजिट साइड आया तो ये सेम टाइप ऑफ बैलेंस को दिखाएगा, यानी जो ऊपर है वही नीचे भी होगा, ठीक है, और जो, अ, ये सेम टाइप ऑफ बैलेंस को दिखाएगा अगर अपोजिट साइड आया तो, और अगर सेम साइड आया तो फिर ये अपोजिट टाइप ऑफ बैलेंस को दिखाएगा। ओके जी, हाँ चलो अब इस बात को ध्यान रखना, अपोजिट टाइप ऑफ बैलेंस। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये तो अपोजिट साइड है, यानी कि वो सेम बैलेंस को दिखाएगा। अगर ऊपर ओवरड्राफ्ट है तो नीचे भी ओवरड्राफ्ट ही होगा, सिंपल। आओ हम क्या लिखेंगे, overdraft as per, uh, passbook, overdraft as per passbook, ठीक। अब मेरे ख्याल से आपके सारे कंफ्यूजन दूर हो गए होंगे। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 9 भी आपका होता है कंप्लीट, अच्छे से देख लो, और कुछ समझना है तो मुझे बताना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। बाकी ये वीडियोस आपको कैसे लग रहे हैं बताओ ज़रूर कमेंट सेक्शन में, ज़रूर बताइए। और अच्छे लगते हैं तो आप लोग, वैसे तो मैं कहती नहीं हूँ कि लाइक करो, पर सही में अच्छे लग रहे हैं ना तो लाइक करने में कंजूसी ना किया करो, है ना। लाइक करने से आपको कुछ हो थोड़े ना जाएगा। लाइक करने से एक चीज़ ज़रूर होगी, क्या होगा, आ, ये ज़रूर होगा कि जो हमारा वीडियोस है ना वो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट तक पहुंच पाएंगे, क्योंकि आप जितना ज़्यादा वीडियोस को लाइक करते हो ना तो जो यूट्यूब भी है ना वो क्या करता है, वीडियोस को प्रमोट करता है आगे, यानी कि वो फिर जो भी, अ, बच्चे रहेंगे पढ़ने वाले उनके पास तक ये वीडियो अपने आप ही पहुंच जाएगी। तो लाइक करने से ये एक फ़ायदा हो सकता है। अब आपको लगता है कि सारे बच्चों तक पहुँचे तो ज़रूर आप लाइक कर सकते हो, ठीक है। चलिए भाई देख लीजिए इसको, और कुछ डाउट है तो मुझे बता दीजिएगा। और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 9 भी हो चुका है कंप्लीट। अब बारी है टेंथ क्वेश्चन की, तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में, है ना। एक एक करके मैं वीडियोस बनाते जाती हूँ ताकि अगर मान लो किसी बच्चे को बस क्ला-, बस क्वेश्चन नंबर 10 चाहिए तो वो एक ही वीडियो ओपन करे, है ना। एक ही वीडियो में कई सारे क्वेश्चंस कराएंगे, काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो ऐसे नहीं करना है, आराम आराम से पढ़ो, ठीक है। चलो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में क्वेश्चन नंबर 10 के साथ। ध्यान रखिएगा अपना। ओके चलो बाय।